आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न है, ठोस लोहे के दो गोलकों की त्रिज्याएँ क्रमशः एक सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर हैं। दोनों गोलकों को गलाकर एक खोखला गोलक बनाया जाता है। यदि खोखले गोलक नौ सेंटीमीटर है तो उसकी मोटाई कितनी है? सेंटीमीटर में हमें ये बताना है। विकल्प एक है दो, विकल्प दो है एक दशमलव पाँच, विकल्प तीन है ज़ीरो दशमलव पाँच और विकल्प चार है एक। तो हम हल करते हैं इस प्रश्न को और अपना उत्तर निकालते हैं। तो प्रश्न में हमें दो ठोस गोलक दिया हुआ है। तो अगर ये पहला ठोस गोलक हो तो इसकी जो त्रिज्या दी हुई है वो है एक सेंटीमीटर और ये अगर दूसरा ठोस गोलक हो तो इसकी त्रिज्या दिया हुआ है छः सेंटीमीटर। और अगर ये हमारा एक खोखला गोलक हो तो अगर हम देखें तो ये आर वन जो होगी ये इसकी बाह्य त्रिज्या होगी और आर टू जो होगी ये इसकी अंतः त्रिज्या होगी। तो आर वन हमें दिया हुआ है नौ सेंटीमीटर के और आर टू हमें निकालना है। तो हमें बोल रहा है दो ठोस गोलक जिनकी त्रिज्याएँ क्रमशः एक सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर हैं, दोनों ठोस गोलकों को गलाकर एक खोखला गोलक बनाया जाता है। तो इसका मतलब हम ये बोल सकते हैं अगर इसका आयतन v1 हो और इसका आयतन v2 हो तो हम v1 प्लस we करके बना रहे हैं एक खोखला गोलक जिसका आयतन v3 होगा। तो यहाँ से हम देखें तो v1 प्लस we जो होगा वो v3 के बराबर होगा। हम जो एक सेंटीमीटर वाला गोलक है उसकी त्रिज्या को r3 मान लेते हैं और जो छः सेंटीमीटर वाला गोलक है उसकी त्रिज्या को r4 मान लेते हैं ताकि हमें कंफ्यूजन ना हो। तो हम यहाँ पे रखेंगे v1 को, तो इसका जो आयतन होगा वो होगा चार बटा तीन पाई आर थ्री का क्यूब, क्योंकि आर थ्री इसकी त्रिज्या हमने मानी है। और अगर हम v2 को देखें तो ये होगा चार बटा तीन पाई आर फोर का क्यूब, जो कि होगा खोखले गोलक के आयतन के बराबर चार बटा तीन pi R one cube minus R two का क्यूब। तो यहाँ से हम इसे हल करें तो ये हमारा कट जाएगा और हमें मिलेगा आर थ्री का क्यूब प्लस आर फोर का क्यूब बराबर आर वन का क्यूब माइनस आर टू का क्यूब। तो आर थ्री हमें एक सेंटीमीटर दिया है, तो अगर हम एक का क्यूब करेंगे तो हमें एक मिलेगा। आर फोर हमें छः सेंटीमीटर दिया है, तो अगर हम छः का क्यूब यहाँ लिख लेते हैं। आर वन हमें नौ सेंटीमीटर दिया है, तो यहाँ हम नौ का क्यूब लिख लेते हैं।
minus R two का क्यूब, are to हमें निकालना है तो are to हम ऐसे ही लिख देते हैं। तो अगर हम इसे देखें तो ये हो जाएगा एक, ये हो जाएगा दो सौ सोलह और ये हो जाएगा सात सौ उनतीस are to cube. तो यहाँ से अगर हम are to cube को निकालें तो वो निकल के आएगा पाँच सौ बारह के बराबर। तो अगर हम are to को निकालेंगे तो 512 का हम रूट ले लेंगे, जो कि आएगा आठ सेंटीमीटर के बराबर। प्रश्न में हमसे पूछ रहा है जो खोखला गोलक है उसकी मोटाई क्या होगी, तो उसकी मोटाई का फॉर्मूला होता है मोटाई बराबर R one minus R two के। आर वन नौ दिया हुआ है, are to हमने निकाला है आठ सेंटीमीटर, तो ये आएगा एक सेंटीमीटर के बराबर। तो अगर हम विकल्पों में देखें तो विकल्प चार हमारा सही उत्तर होगा।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।